हेलो एवरीवन, मेरा नाम है संजीव बड़ा। आज की इसमें बात करें क्रेडिट कार्ड के बारे में। अगर आप क्रेडिट एप्लीकेशन से रेंट पेमेंट कर रहे हैं तो कैसे आप रेंट पेमेंट कर सकते हैं और रेंट पेमेंट के टाइम पे जो आपसे पैन कार्ड डिटेल्स वगैरह मांग रहा है वो क्यों मांग रहा है, इसके बारे में बात करने वाले हैं। और अगर आप क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालने के लिए क्रेडिट एप्लीकेशन के थ्रू रेंट पेमेंट कर रहे हैं तो आपको रेंट पेमेंट क्यों नहीं करना चाहिए, इसके बारे में भी पूरी डिटेल से बात करने वाले हैं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते चलते वीडियो टॉपिक पे और जानते हैं क्या क्या प्रोसेस होने वाले हैं और क्यों नहीं आपको रेंट पेमेंट के थ्रू क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालने चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। तो आइए मोबाइल की स्क्रीन पर।
एंड यहाँ पर हमने क्रेडिट एप्लीकेशन को ओपन कर लिया एंड उसके बाद यहाँ पर रेंट वगैरह क्रेडिट कार्ड है। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर आप देखेंगे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जहाँ से आप मल्टीपल ऑप्शन पे रेंट पेमेंट कर सकते हैं। लाइक अगर आप कॉन्टैक्ट पे करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर पे कर सकते हैं, अगर बैंक से लिंक है तो, नहीं तो आप बैंक अकाउंट पे भी कर सकते हैं, यूपीआई आईडी पे कर सकते हैं, और अगर आप किसी एजुकेशन इंस्टीट्यूट का पेमेंट करना चाहते हैं तो भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। लाइक हमने पहले भी एक ऑलरेडी रेंट पेमेंट किया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं SANJEEV SHAH करके मैंने अपने नंबर पर ही किया था। एंड यहाँ पर अगर आप देखें, हम मान लीजिए कि हम किसी कॉन्टैक्ट नंबर पे करते हैं तो टू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करते हैं। एंड यहाँ पर एक मेरा फ्रेंड है, उसका नाम सर्च करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसका नाम सर्च किया एंड यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर पूछेगा कि अमाउंट कितना पेमेंट करना चाहते हैं, बेसिकली जो रेंट अमाउंट है वो कितना है। यहाँ पर हम, हम टेन थाउजेंड कर देते हैं बेसिकली, ठीक है, टेन थाउजेंड हमने कर दिया। एंड यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन मिलता है, पे बाया यूपीआई और पे बाया क्रेडिट कार्ड। तो कई लोगों का कंसर्न ये है कि अगर हम यूपीआई से पेमेंट करते हैं तो हमसे पैन कार्ड डिटेल्स नहीं पूछेगा। तो ऐसा नहीं है, अगर आप यूपीआई पे भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपसे पैन कार्ड डिटेल्स मांगा जाता है। बेसिकली ये किस लिए मांग रहा है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। एंड यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन था पे बाय क्रेडिट कार्ड, अगर आप इस पर भी क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी आपसे पैन कार्ड डिटेल्स कंपलसरी मांगा जाता है। तो ये पैन कार्ड डिटेल्स पहले तो नहीं माँगता था बट अभी मांगने लगा, तो ऐसा क्यों? तो मैं आपको बता दूं ये इसलिए मांग रहा है, बेसिकली जो रेंट है एक तरह से ये सोर्स ऑफ इनकम है, इसको कंसर्न, उसको आप रेंटल इनकम में कंसर्न कर सकते हैं। बेसिकली जो रेंट आता है उसे आप एक तरह से रेंटल इनकम मान सकते हैं। और अगर कई लोग क्या करते थे ना, इसे अपने इनकम सोर्स ऑफ इनकम में नहीं दिखाते थे, मतलब जो भी लैंडलॉर्ड है जिनके पास भी मतलब रेंट से अच्छा खासा इनकम आता वो इसे अपने सोर्स ऑफ इनकम में नहीं दिखाते थे, बेसिकली अपने टैक्स को सेव करने के लिए। और इस वजह से अगर अभी आप यूपीआई पेमेंट करते हैं, यूपीआई से या ऑनलाइन रेंट पेमेंट करते हैं, तो यहाँ पर इसने डिफ-, अ, मतलब ये कर दिया, डिफॉल्ट कर दिया। अगर आप रेंट पेमेंट करेंगे तो यहाँ पर आपको देना ही पड़ेगा पैन कार्ड डिटेल्स, और यहाँ पर पैन कार्ड डिटेल्स उनका देना है जिन्हें आप पेमेंट कर रहे हैं। लाइक अगर मैं अपने फ्रेंड को दिलीप यादव को पेमेंट कर रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे उसका पैन कार्ड डिटेल्स डालना है और पैन कार्ड डिटेल्स उसके बैंक अकाउंट में जो पैन कार्ड डिटेल्स है उससे मैच करना चाहिए। जैसे कि अगर आप बैंक अकाउंट खुलाते हैं तो वहाँ पर भी आपको पैन कार्ड डिटेल्स देना चा-, देना पड़ता है, और जिस बैंक अकाउंट में आप डाल रहे हैं पेमेंट और उस बैंक अकाउंट में और जो आज का जो पैन कार्ड डिटेल्स यहाँ पर आप फिल करेंगे तो उससे मैच होना चाहिए। अगर मिसमैच हुआ तो यहाँ पर आपका एरर आ जाएगा और वो मैच नहीं होगा। तो यहाँ तक तो आप समझ चुके हैं कि पैन कार्ड डिटेल्स क्यों मांग रहा है और इस वजह से आपको यहाँ पर पैन कार्ड डिटेल्स देना पड़ेगा।
एंड यहाँ पर हम बात करें कि अगर आप रेंट पेमेंट खुद पैसे निकालने के लिए करें, कई लोग क्या करते हैं कि जो रेंट पेमेंट है बेसिकली क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालने के लिए भी यूज़ करते हैं। वहाँ पे चार्जेस वगैरह कम लगते हैं थोड़े से, पर वहाँ पर क्या होता है कि पेमेंट स्टक हो जाता है। बेसिकली अगर आपने अपने फ्रेंड को ही किया और आपके फ्रेंड के पास रेंट पेमेंट जाने में टाइम लग जाता है, चौबीस से अड़तालीस घंटे का टाइम लग जाता है। कई लोगों के साथ ये प्रॉब्लम आई है, मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बनाया था और उसमें मैंने बताया था कि हाँ यहाँ पे 24 से 48 घंटे और कई कई केसेस में पाँच दिन का भी टाइम लग जाता है। तो यहाँ पर हम बात करें कि अगर आप क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालने के लिए रेंट पेमेंट कर रहे हैं तो आप ऐसा मत कीजिए। अगर आपको इंस्टेंट मनी की जरूरत है तो आप क्या कर सकते हैं, मोबीक्विक एक एप्लीकेशन है, वहां पर जाके ऐड मनी कर सकते हैं। वो कैसे ऐड मनी करना है, क्रेडिट कार्ड से क्या क्या प्रोसेस होने वाले हैं, उस पर भी मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। उस वीडियो का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दे दिया, आप जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं कैसे आप मतलब क्रेडिट मोबीक्विक में क्रेडिट कार्ड से पैसे ऐड कर सकते हैं और क्या क्या प्रोसेस होने वाले हैं वो सभी देख सकते हैं। और अगर आप रेंट पेमेंट से करते हैं तो रेंट पेमेंट से आपका टाइम लग जाएगा, और इस वजह से अगर आप क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालना चाहते हैं रेंट पेमेंट के थ्रू तो ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत टाइम लग जाता है और पेमेंट भी बहुत डिले हो जाता है। और एक तो यहाँ पे पैन कार्ड का जो प्रॉब्लम है ये बहुत बड़ा मेजर प्रॉब्लम है, तो इस वजह से अवॉइड कीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा।
एंड सो आई होप आप समझ रहे हैं क्यों नहीं आपको रेंट पेमेंट के थ्रू क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालना चाहिए और कौन से अल्टरनेट ऑप्शन है जहां से आप क्रेडिट कार्ड से पैसे निकाल सकते हैं। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पर लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।